अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं दोस्तों? आज के दिन हम स्टार्ट करेंगे chapter number 17, carbon compounds containing oxygen in functional groups, यानी कि वो Carbon Compounds जिनके फंक्शनल ग्रुप में ऑक्सीजन मौजूद होता है। हम इस चैप्टर के आज MCQs डिस्कस करेंगे। हमारे MCQs में alcohols, alcohols, ethers, phenols, aldehydes, ketones, carboxylic acids और आखिर में ईस्टर्स, इन सारे टॉपिक्स के सवालात, इन सारे टॉपिक्स के MCQs हमारी इस वीडियो के अंदर शामिल होंगे। तो आप इस वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ-साथ में बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लीजिए। आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला MCQ हमसे पूछा जा रहा है, which of the following does not possess oxygen containing functional group. इनमें कौन सी फैमिली ऐसी है जिसके फंक्शनल ग्रुप में ऑक्सीजन मौजूद नहीं होता? तो हमारे पास ऑप्शन है अल्कोहल्स, अल्कोहल्स के फंक्शनल ग्रुप में ऑक्सीजन मौजूद होता है, इसका फंक्शनल ग्रुप है OH। ईथर का फंक्शनल ग्रुप हो जाता है O, ईस्टर्स का फंक्शनल ग्रुप होता है सी डबल ओ। तो इन सबके फंक्शनल ग्रुप में ऑक्सीजन मौजूद है। लेकिन अगर हम अल्काइल हैलाइड्स की बात करेंगे तो इसके फंक्शनल ग्रुप में ऑक्सीजन मौजूद नहीं होता और इसके फंक्शनल ग्रुप में हेलोजन ग्रुप मौजूद होता है एक्स। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी अल्काइल हैलाइड्स। आगे बढ़ते हैं, हमसे पूछा जा रहा है type formula of esters is. Esters का टाइप फॉर्मूला क्या होता है? तो आपको ईस्टर्स का टाइप फॉर्मूला पता होगा, आर सी डबल ओ आर। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। मान लीजिए कि आपको ये सही ऑप्शन नहीं पता तो आपको ये सारी वीडियोस देखने पड़ेंगी। आप नीचे डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पर playlist की लिंक मौजूद है, वहाँ पर आपको सारी वीडियोस लाइन से मिल जाएंगी। आप चैप्टर नंबर 17 की सारी वीडियोस देख लेंगे तो आपको इन सबका आइडिया हो जाएगा। आइए आगे बढ़ते हैं। हमारे पास नेक्स्ट MCQ हमसे पूछा जा रहा है C six H five O H. C six H five O H ये किस चीज़ का मतलब, अ, किस चीज़ का फॉर्मूला है? एक अल्कोहल का, फिनॉल का, अल्डिहाइड का या ईस्टर का। तो अगर मैं सी सिक्स एच फाइव की बात करता हूँ तो सी सिक्स एच फाइव से मुराद है फिनाइल ग्रुप। ये सी सिक्स एच फाइव से मुराद है फिनाइल ग्रुप। इसमें टोटल 6 कार्बन है, 5 हाइड्रोजन है और टॉप वाली पोजीशन पर एक ओ एच ग्रुप अटैच्ड है। तो ये कहलाएगा सी सिक्स एच फाइव ओ एच कहलाएगा फिनॉल। फिनॉल एक एरोमेटिक कंपाउंड भी है, तो फिनॉल भी है, ये एक एरोमेटिक कंपाउंड भी है। हमारा सही आंसर इसको गिवन ऑप्शंस के हिसाब से हो जाएगा ऑप्शन बी आ फिनॉल। आगे बढ़ते हैं।
If O H group is linked to primary carbon atom such alcohol is classified as. अगर OH ग्रुप अटैच्ड है एक प्राइमरी कार्बन एटम के साथ तो ऐसे अल्कोहल को क्या कहा जाएगा? देखिए अगर OH ग्रुप प्राइमरी कार्बन के साथ अटैच्ड है तो वो कहलाएगा वन डिग्री अल्कोहल या प्राइमरी अल्कोहल। अगर अटैच्ड होता सेकेंडरी कार्बन के साथ तो फिर अल्कोहल कहलाता है सेकेंडरी अल्कोहल, और इसी तरह से फिर टर्शरी कार्बन के साथ अटैच होता तो फिर अल्कोहल कहलाता है टर्शरी अल्कोहल। आइए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट एमसीक्यू हमसे पूछा जा रहा है R three C O H is an example of. R three से मुराद है कि तीन अल्काइल ग्रुप जुड़े हुए हैं एक कार्बन एटम के साथ, तो ये कौन सा अल्कोहल होगा? अगर तीन अल्काइल ग्रुप जुड़े हुए हैं तो इसका सही आंसर हो जाएगा टर्शरी अल्कोहल, क्योंकि आप फोकस करेंगे अगर कि OH ग्रुप जिस कार्बन से अटैच्ड है, यहाँ पर OH ग्रुप जिस कार्बन से अटैच्ड है वो कार्बन सराउंडिंग में तीन अल्काइल ग्रुप से अटैच्ड है, और ये तीन अल्काइल ग्रुप से अटैच्ड होने की वजह से कहलाएगा टर्शरी अल्कोहल। अगर आपको ये डेफिनेशंस नहीं पता तो पहले आपको सारी वीडियोस देख लेनी चाहिए। आइए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट एमसीक्यू में हमसे पूछा जा रहा है when the alcohol contains more than three hydroxyl groups they are called. जब अल्कोहल्स के अंदर तीन से ज़्यादा हाइड्रोक्सिल ग्रुप यानी तीन से ज़्यादा OH ग्रुप मौजूद होंगे तो फिर ऐसे अल्कोहल्स को क्या कहा जाएगा? ऐसे अल्कोहल्स को कहा जाता है पॉलीहाइड्रिक अल्कोहल्स। अगर एक OH ग्रुप हो तो मोनोहाइड्रिक, दो OH ग्रुप हो तो डायहाइड्रिक, तीन OH ग्रुप हो तो ट्राईहाइड्रिक, और अगर तीन से ज़्यादा OH ग्रुप हो तो पॉलीहाइड्रिक अल्कोहल्स कहलाएगा। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट एमसीक्यू में हमसे पूछा जा रहा है which of the following alcohol is called wood spirit. इनमें से कौन से अल्कोहल को वुड स्पिरिट कहा जाता है? तो वुड स्पिरिट कहा जाता है मिथाइल अल्कोहल को। इसका फॉर्मूला होता है C H three O H. आगे पूछ रहे हैं नेक्स्ट एमसीक्यू में absolute alcohol has a purity of. Absolute alcohol में प्योरिटी कितनी होती है? तो एब्सोल्यूट अल्कोहल में 99.99% प्योर इथाइल अल्कोहल मौजूद होता है। तो इसकी, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, 99.9% प्योर इथाइल अल्कोहल इसके अंदर मौजूद है। 85% इथानॉल शामिल होता है मिथाइलेटेड स्पिरिट में, और मिथाइलेटेड स्पिरिट को डीनेचर्ड अल्कोहल भी कहा जाता है। मिथाइलेटेड स्पिरिट को कहा जाता है डीनेचर्ड अल्कोहल। इसी तरह से अगर 95% शामिल है तो 95% अगर इथानॉल शामिल होगा तो फिर ये कहलाएगा रेक्टिफाइड स्पिरिट। आइए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट एमसीक्यू में हमसे पूछा जा रहा है ethanol when heated with concentrated sulphuric acid at 170 degree centigrade loses water to form. जब इथानॉल को हीट किया जाता है in the presence of sulphuric acid at 170 degree centigrade तो वो एक वाटर मॉलिक्यूल लॉस कर देता है, तो बनता क्या है? तो हमारे पास सही आंसर है कि इथीन फॉर्म होता है। इस इक्वेशन को जरा ध्यान से समझते हैं। इथानॉल का फॉर्मूला है C H three C H two और साथ में ओ एच।
हम इसको हीट कर रहे हैं in the presence of H two S O four और टेम्परेचर गिवन है 170 डिग्री सेंटीग्रेड। अब ये सल्फ्यूरिक एसिड एक डिहाइड्रेटिंग एजेंट के तौर पे काम करता है, यानी कि ये वाटर को एब्जॉर्ब कर लेता है। जब ये वाटर को एब्जॉर्ब कर लेगा तो हमारे पास एक वाटर मॉलिक्यूल फॉर्म हो जाएगा। अब बचेगा क्या वो ज़रा देखते हैं। OH ग्रुप यहाँ से चला गया, OH ग्रुप यहाँ से चला जाएगा, तो OH ग्रुप कट कट गया यहाँ से और साथ में CH3 group से एक हाइड्रोजन चला गया। अब यहाँ पर देखेंगे तो दो हाइड्रोजन बच जाएंगे, एक हाइड्रोजन यहाँ से लॉस हो जाएगा, एक हाइड्रोजन और एक OH मिलकर बना लेंगे वाटर। अब CH2 और CH2 के दरमियान में एक एक वैलेंसी खाली है तो डबल बॉन्ड फॉर्म हो जाएगा, तो ये बन जाएगा CH2 double bond with CH2। और हमें पता है ये किस चीज़ का फॉर्मूला है, ये फॉर्मूला है इथीन का, क्योंकि दो कार्बन है और डबल बॉन्ड है तो ईन, क्योंकि अल्कीन का सफिक्स आएगा इसलिए, तो ये बन जाएगा इथीन। ऑप्शन सी हमारा सही आंसर है। आइए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट एमसीक्यू में हमसे पूछा जा रहा है when what happens when ethyl alcohol is treated with sodium metal. जब इथाइल अल्कोहल को ट्रीट किया जाता है सोडियम मेटल के साथ तो क्या चीज़ फॉर्म होती है ये हमें बताना है। जब इथाइल अल्कोहल को ट्रीट किया जाता है सोडियम मेटल के साथ तो हमारे पास डाई इथल डाई इथाइल ईथर ये फॉर्म नहीं होता, बल्कि फॉर्म हो जाता है सोडियम इथॉक्साइड। अगर आप देखेंगे सोडियम मेटल यहाँ पर सिर्फ एक ही ऑप्शन में मौजूद है और वो ऑप्शन है ऑप्शन बी सोडियम इथॉक्साइड, तो ये हमारा सही आंसर होगा। बाकी किसी भी ऑप्शन में हमारे पास सोडियम मौजूद नहीं है तो कोई भी ऑप्शन हमारा ठीक आंसर नहीं होगा। आगे आगे बढ़ते हैं। एमसीक्यू नंबर 11 में हमसे पूछा जा रहा है characteristic group of primary alcohol is. Primary alcohol का करेक्टरिस्टिक ग्रुप क्या होता है? मतलब प्राइमरी अल्कोहल के अंदर OH ग्रुप तो आएगा, लेकिन साथ में हमें पूछ रहे हैं कि कार्बन के साथ में कितने अल्काइल ग्रुप्स अटैच्ड होंगे, ये एरोस के हिसाब से पूछा जा रहा है। अब देखें ऑप्शन ए के अंदर तो OH ग्रुप मौजूद ही नहीं है, OH ग्रुप मौजूद होना जरूरी है। ऑप्शन ए के अंदर कीटोनिक ग्रुप मौजूद है तो ऑप्शन ए हमारा रॉन्ग ऑप्शन हो गया। अब बात करते हैं ऑप्शन बी की। ऑप्शन बी के अंदर लिखा हुआ है कि OH ग्रुप अटैच्ड है एक CH2 के साथ और साथ में इसकी एक वैलेंसी खाली है, इसका मतलब ये सराउंडिंग में एक अल्काइल ग्रुप से अटैच्ड होगा। जो एक वैलेंसी खाली है सराउंडिंग में वो एक अल्काइल ग्रुप से अटैच्ड होगा। इसी तरह से अगर हम बात करेंगे ऑप्शन सी की, तो ऑप्शन सी के अंदर OH ग्रुप जिस कार्बन से अटैच्ड है उस कार्बन के पास दो वैलेंसीज खाली नजर आ रही हैं, तो इसका मतलब वो दो अल्काइल ग्रुप से अटैच्ड होगा। सिमिलरली जो OH ग्रुप अटैच्ड है थर्ड कार्बन से, ये थर्ड कार्बन सराउंडिंग में तीन अल्काइल ग्रुप से अटैच्ड है, ऐसे करके एक दो तीन, तीन अल्काइल ग्रुप से अटैच्ड है, तो ये हो जाएगा टर्शरी और ये हो जाएगा सेकेंडरी, जबकि ऊपर वाला टॉप वाला होगा जिधर एक अल्काइल ग्रुप है वो कहलाएगा प्राइमरी। तो हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन बी। आपको I hope ये सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। आइए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट एमसीक्यू हमसे पूछा जा रहा है IUPAC name of alcohol is. Alcohol का IUPAC name क्या होता है? तो अल्कोहल के नाम के आखिर में OL लगता है जो उसका सफिक्स होता है, तो ये बन जाता है अल्केन का पूरा नाम, आखिर का ई हटा दो और OL लगा दो तो ये बन जाएगा अल्कानॉल।
क्योंकि नाम के आखिर में ओ एल लगेगा। अल्कनल रॉन्ग ऑप्शन है, अल्कानॉन रॉन्ग ऑप्शन है। जो अल्कनल है ये आई यू पी सी नेम है अल्डिहाइड का, जबकि अल्कानॉन ये आई यू पी ए सी नेम है कीटोन का। आइए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट एमसीक्यू में हमसे पूछा जा रहा है primary alcohol, primary, secondary and tertiary alcohol may be distinguished by. Primary, secondary और टर्शरी अल्कोहल्स को कैसे डिस्टिंग्विश किया जाता है, कौन से टेस्ट, टेस्ट से डिस्टिंग्विश किया जाता है? तो इसका सही आंसर है लूकस टेस्ट। लूकस टेस्ट के अंदर क्या करते हैं कि टर्शरी अल्कोहल को, टर्शरी अल्कोहल को, इस तरह सेकेंडरी अल्कोहल को, और हम क्या करते हैं प्राइमरी अल्कोहल को ट्रीट करवाते हैं एच सी एल के साथ। एच सी एल के साथ हम इसको रिएक्ट करवाते हैं और in the presence of zinc chloride हम ये रिएक्शन परफॉर्म करवाते हैं जिंक क्लोराइड की प्रेजेंस में। अगर रिएक्शन फ़ौरन हो जाए, यानी कि सेकेंड्स में ये रिएक्शन हो जाए, इमीडिएटली ये, ये वाला रिएक्शन हो जाए, तो इसका मतलब वो टर्शरी अल्कोहल है, क्योंकि आपको तो पहले नहीं पता होगा ना कि कौन सा अल्कोहल है टेस्ट ट्यूब के अंदर। अगर उसने एच सी एल के साथ फ़ौरन से रिएक्शन कर लिया तो इसका मतलब वो टर्शरी अल्कोहल है। अगर उसको रिएक्शन करने में पाँच से दस मिनट का टाइम लगा तो इसका मतलब वो सेकेंडरी अल्कोहल है। और अगर कोई रिएक्शन ही नहीं हुआ या आपने उसको हीट किया और हीट करने के बाद स्लो स्लो रिएक्शन हुआ तो इसका मतलब वो प्राइमरी अल्कोहल था। तो इस तरह से हम लूकस टेस्ट के जरिए डिस्टिंग्विश करते हैं प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी अल्कोहल्स को। आइए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट एमसीक्यू में हमसे पूछा जा रहा है compounds in which hydroxyl group is directly attach to benzene nucleus are called. वो कंपाउंड्स जिसमें हाइड्रोक्सिल ग्रुप डायरेक्टली अटैच होता है बेंजीन मॉलिक्यूल के साथ, तो वो कंपाउंड्स क्या कहलाते हैं? बेंजीन का नाम आ गया तो वो कहलाएंगे एरोमेटिक कंपाउंड्स। लेकिन क्योंकि हाइड्रोक्सिल ग्रुप अटैच्ड है तो एरोमेटिक कंपाउंड्स के अंदर भी फिनॉल इसका सही आंसर होगा, क्योंकि बेंजीन रिंग है और बेंजीन रिंग के ऊपर OH ग्रुप आके अटैच हो जाए, हाइड्रोक्सिल ग्रुप आके अटैच हो जाए, तो फिर ये कहलाएंगे फिनॉल्स। अगर फिनॉल्स ऑप्शन में नहीं होता तो फिर एरोमेटिक कंपाउंड सही आंसर होता। आगे बढ़ते हैं। फिफ्टीन के अंदर पूछा जा रहा है other name of phenol is, phenol का दूसरा नाम क्या है? तो फिनॉल का दूसरा नाम है कार्बोलिक एसिड। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट एमसीक्यू में हमसे पूछा जा रहा है phenols are stronger acid than alcohols, weaker acid than alcohols, stronger acids than acetic acid और नन ऑफ these. देखिए फिनॉल की अगर हम बात करेंगे तो फिनॉल का फंक्शनल ग्रुप होता है OH और अल्कोहल का फंक्शनल ग्रुप भी होता है OH, तो इसका मतलब फिनॉल का अल्कोहल से कंपैरिजन बनता भी है, लेकिन फिनॉल का एसिटिक एसिड से कोई कंपैरिजन बनता ही नहीं है। और एसिटिक एसिड तो एक स्ट्रॉन्ग एसिड है ना, मतलब स्ट्रॉन्ग एसिड बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एसिड नहीं है, ये एसिटिक एसिड विनेगर है, सिरका है, वीक एसिड है, लेकिन एटलीस्ट फिनॉल से तो स्ट्रॉन्गर है ना, तो इसीलिए ये वाला हमारा आंसर सही हो ही नहीं सकता। ऑप्शन सी हमारा रॉन्ग ऑप्शन होगा। अब बात करते हैं अल्कोहल्स की कि ये स्ट्रॉन्गर एसिड देन अल्कोहल्स होते हैं या वीकर एसिड देन अल्कोहल्स होते हैं। तो फिनॉल्स क्या करते हैं, इनके पास होता OH ग्रुप है, लेकिन ये लॉस करते हैं H plus ion, और ये एसिडिक नेचर रखते हैं हंड्रेड परसेंट, इनकी एसिडिक नेचर ही होती है, ये ऑक्सीजन लॉस नहीं करते, सिर्फ हाइड्रोजन लॉस करते हैं, ओ एच ग्रुप लॉस नहीं करते हैं, सिर्फ एच प्लस आयन लॉस करते हैं। लेकिन अगर अल्कोहल्स की बात की जाएगी तो अल्कोहल्स एम्फोटेरिक इन नेचर होते हैं। एम्फोटेरिक इन नेचर का मतलब यह है कि ये डुअल नेचर रखते हैं, डुअल नेचर एसिडिक तरीके से भी बिहेव करते हैं और ये बेसिक तरीके से भी बिहेव करते हैं, डिपेंड करते हैं ये कौन से स्पीशीज़ के साथ या कौन से सब्सटेंस के साथ ये रिएक्ट कर रहे हैं। इसका सीधा साधा मतलब ये हुआ कि अल्कोहल्स ना ही तो पूरे पूरे एसिड्स हैं, ना ही तो हंड्रेड परसेंट बेसिस हैं, वो उसके दरमियान में कहीं है, कहीं पर मौजूद है, डुअल नेचर रख रहे हैं। तो इसका मतलब स्ट्रॉन्गर एसिड और स्ट्रॉन्गर बेस ये तो हो ही नहीं सकते वो। तो हमारा सही आंसर होगा कि फिनॉल, क्योंकि वो सिर्फ एसिडिक नेचर रखता है तो फिनॉल एसिडिक या ज़्यादा स्ट्रॉन्गर एसिड है एज कंपेयर टू अल्कोहल्स, और अल्कोहल्स वीकर एसिड्स हैं। आगे बढ़ते हैं, हमारे पास एमसीक्यू नंबर सेवनटीन के अंदर पूछा जा रहा है Bakelite is obtained from phenol by treating with. Bakelite को फिनॉल के साथ में जब हम रिएक्ट करवा, बेकलाइट को हमें हासिल करना है तो हमें फिनॉल को किस चीज़ के साथ रिएक्ट करवाना पड़ेगा, तो हमें इसको रिएक्ट करवाना पड़ेगा फॉर्मल्डिहाइड से, क्योंकि बेकलाइट पॉलीमर है, बेकलाइट कंडेंस्ड पॉलीमर है फॉर्मल्डिहाइड का और फिनॉल का, फॉर्मल्डिहाइड एंड फिनॉल का। आइए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट एमसीक्यू में हमसे पूछा जा रहा है when vapours of phenol are passed over red hot zinc, जब फिनॉल के वेपर्स को पास किया जाता है रेड हॉट जिंक से तो वो कन्वर्ट हो जाते हैं किस चीज़ के अंदर, वो कन्वर्ट हो जाते हैं बेंजीन के अंदर। बेंजीन के अंदर कैसे कन्वर्ट होंगे, अगर हमें फिनॉल की बात करनी है तो फिनॉल के अंदर बेंजीन इनके ऊपर ओएच ग्रुप लगा होगा, हमने उसको रिएक्ट करवाना है जिंक से, तो जिंक के डस्ट पार्टिकल्स जो हैं यानी जिंक जो पाउडर फॉर्म के अंदर होता है वो क्या करता है, इस ऑक्सीजन से रिएक्ट कर लेता है और आगे जाके बना लेता है जिंक ऑक्साइड, और यहाँ पे हमारे पास फॉर्म हो जाएगा बेंजीन। तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी होगा। आइए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट एमसीक्यू में हमसे पूछा जा रहा है phenol can be prepared by heating chlorobenzene with ten percent N A O H at high temperature and pressure, this method is known as. Phenol को अगर हमने प्रिपेयर करना है क्लोरोबेंजीन से तो हमें टेन परसेंट एन ए ओ एच के साथ उसको रिएक्ट करवाना पड़ता है हाई टेम्परेचर और हाई प्रेशर पे। इस मेथड का नाम पूछा हुआ है, तो इस मेथड का नाम है डाउस प्रोसेस। ऑप्शन बी ये हमारा राइट आंसर होगा। आइए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट एमसीक्यू है type formula of ether is. Ether का टाइप फॉर्मूला क्या है? तो ईथर का टाइप फॉर्मूला होता है आर ओ आर, यानी कि ईथर का फंक्शनल ग्रुप है कि उसके अंदर ऑक्सीजन अटैच होगा दो अल्काइल ग्रुप से, तो ये हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। जबकि अगर मैं बात करूं आर सी ओ आर ये फॉर्मूला है कीटोन्स का, जबकि R C double O R ये फॉर्मूला है ईस्टर्स का, और अगर इस तरह से आर सी एच ओ की बात की जाएगी तो ये फॉर्मूला है अल्डिहाइड का। आइए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट एमसीक्यू में हमसे पूछा जा रहा है a positively charged ion in which an oxygen atom is attached to three other atoms और group of atoms is called. Oxygen atom के ऊपर पॉजिटिव चार्ज है और उसकी सराउंडिंग में तीन जगह पर तीन कोई एटम्स अटैच्ड हैं, जैसे कि एच प्लस आयंस अटैच्ड हैं लेट्स से, या कि या फिर ग्रुप ऑफ एटम्स अटैच्ड हैं, जैसे कि तीन C H three group attach हैं या कोई से भी ग्रुप ऑफ एटम्स अटैच्ड हैं, तो इसको क्या कहा जाता है। ऑक्सीजन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज मौजूद है और उसकी तीन वैलेंसीज सेटिस्फाइड हुई है सिंगल बॉन्ड से तीन ग्रुप थ्री एटम्स के साथ या ग्रुप ऑफ एटम्स के साथ, तो इसको कहा जाता है ऑक्सोनियम आयन। अगर आपको ये बात ना भी पता हो तो फिर भी आप आसानी से प्रेडिक्ट कर सकते हैं, क्योंकि ऑक्सीजन एटम की बात हो रही है तो कार्बोनियम आयन या कार्बन आयन ये हमारा सही आंसर हो ही नहीं सकता। नन ऑफ दीज भी हमारा सही आंसर नहीं हो सकता। पूरे चार ऑप्शन में सिर्फ एक ही ऑप्शन ऐसा है जिसके अंदर ऑक्सीजन का तज़किरा आ रहा है, तो जाहिर बात है वही हमारा सही आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, हमारा नेक्स्ट एमसीक्यू है monovalent R O group is called. जब एक मोनोवैलेंट अल्काइल ग्रुप के साथ ऑक्सीजन अटैच्ड हो तो उसको क्या कहा जाता है। अल्काइल ग्रुप के साथ ऑक्सीजन अटैच है तो अल्काइल ग्रुप को कहा जाता है अल्काइल, ऑब्वियसली ऑक्सीजन तो ऑक्सी, इन दोनों कंबाइन कर लिया जाता है, ये कहलाता है अल्कॉक्सी। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट एमसीक्यू में हमसे पूछा जा रहा है ethyl iodide on treatment with sodium sodium methoxide gives. जब इथाइल आयोडाइड को सोडियम मिथॉक्साइड के साथ रिएक्ट करवाया जाता है तो हमारे पास क्या चीज़ फॉर्म होती है, आइए जरा चेक करते हैं। इथाइल आयोडाइड का फॉर्मूला है सी टू एच फाइव आई और हम इसको रिएक्ट करवाना है सोडियम मिथॉक्साइड के साथ। सोडियम मिथॉक्साइड का फॉर्मूला हो जाएगा C H three O N A. ठीक है, सोडियम और फिर मिथाइल ग्रुप है और ऑक्सीजन के साथ अटैच है तो फिर कहलाएगा सोडियम मिथॉक्साइड। अब इस पूरी इक्वेशन के अंदर बनेगा क्या, जरा ये चेक करते हैं। सोडियम रिएक्ट कर लेगा आयोडीन के साथ तो सोडियम आयोडाइड फॉर्म होगा, साथ में C two H five O C H three O के साथ में रिएक्ट कर लेगा तो क्या बना लेगा सी एच थ्री ओ साथ में सी टू एच फाइव, ये चीज़ कहलाएगी इथाइल मिथाइल ईथर। लेकिन हमारे पास ऑप्शंस के अंदर जैसे गिवन है हम उसी को टिक करेंगे। हमारे पास यहाँ पर सही ऑप्शन गिवन है, ये होगा C two H five O C H three. तो इस तरह से हमारे पास ऑप्शन बी राइट आंसर होगा, क्योंकि बाकी सारे एमसीक्यूज बाकी सारे ऑप्शंस के अंदर कोई भी सही ऑप्शन के करीब भी नहीं है। जैसे कि सी टू एच सिक्स बिल्कुल गलत ऑप्शन है, C H three O C H three ये हमारा बिल्कुल ही रॉन्ग ऑप्शन है, और यहाँ पर देखा जाए तो ऑप्शन सी के अंदर डाई इथाइल ईथर लिखा हुआ है, तो ये तीनों ऑप्शन गलत हैं, ऑप्शन बी हमारा राइट आंसर होगा। आइए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट एमसीक्यू में हमसे पूछा जा रहा है aldehydes and ketones are commonly known as. Aldehydes और कीटोन्स का कॉमनली क्या कहा जाता है या इनको कंबाइनली क्या कहा जाता है, इनको कहा जाता है कार्बोनाइल कंपाउंड्स, क्योंकि दोनों के अंदर कार्बन का डबल बॉन्ड ऑक्सीजन के साथ में शामिल होता है। अगर अल्डिहाइड की बात करें तो अल्डिहाइड का फंक्शनल ग्रुप होता है सी एच ओ, यानी कि कार्बन का डबल बॉन्ड ऑक्सीजन से और साथ में एक हाइड्रोजन ग्रुप। जबकि अगर कीटोन्स की बात करें तो कीटोन का फंक्शनल ग्रुप होता है कार्बन का डबल बॉन्ड ऑक्सीजन के साथ और साथ में दो अल्काइल ग्रुप्स।
तो I hope you get the answer. Aldehyde है और यह है कीटोन। आइए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट एमसीक्यू में हमसे पूछा जा रहा है aldehydes are formed by the oxidation of. Aldehydes को इनमें से किस चीज़ की ऑक्सीडेशन से प्रिपेयर किया जाता है? तो अल्डिहाइड्स को बनाया जाता है प्राइमरी अल्कोहल की ऑक्सीडेशन से। अगर सेकेंडरी अल्कोहल की ऑक्सीडेशन करेंगे तो हमारे पास फॉर्म होता है कीटोन, और अगर बात करें टर्शियरी अल्कोहल की तो इसकी कोई ऑक्सीडेशन नहीं होती, no oxidation at ordinary conditions. Ordinary conditions पर इसकी कोई ऑक्सीडेशन नहीं होती। आइए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट एमसीक्यू में हमसे क्या पूछा जा रहा है, ketones are produced by the oxidation of. अभी हमने बात करी थी कीटोन्स कैसे बनते हैं, कीटोन्स बनते हैं सेकेंडरी अल्कोहल की ऑक्सीडेशन से। उसके बाद एमसीक्यू नंबर 27 में हमसे पूछा जा रहा है which of the following gives Tollens test. इनमें से कौन सा टॉलेंस टेस्ट पॉजिटिव देता है, एसिटल्डिहाइड, डाइइथाइल ईथर, एसीटोन या एसिटिक एसिड। तो हमें ये बात पता होनी चाहिए कि टॉलेंस टेस्ट और फेलिंग सोल्यूशन का टेस्ट यानी फेलिंग्स टेस्ट, ये दोनों टेस्ट पॉजिटिव देते हैं अल्डिहाइड्स, ये दोनों टेस्ट पॉजिटिव देते हैं अल्डिहाइड्स। कीटोन्स के और अल्डिहाइड्स के दरमियान में डिस्टिंग्विश टेस्ट ही है कि कीटोन्स कीटोन्स टॉलेंस रिएजेंट के साथ में रिड्यूस नहीं होते, यानी उसके साथ में रिएक्ट नहीं करते हैं तो पॉजिटिव टेस्ट नहीं आता। सिमिलरली कीटोन्स फेलिंग सोल्यूशन के साथ में भी रिएक्ट नहीं करते तो कोई रिएक्शन नहीं होता, सिर्फ अल्डिहाइड्स कर पाते हैं। तो हमारे सही आंसर हो जाएगा एसिटल्डिहाइड, क्योंकि चारों ऑप्शंस में एक ही अल्डिहाइड वाला ऑप्शन मौजूद है। डाइथाइल ईथर ईथर वाला ऑप्शन है, एसीटोन कीटोन का ऑप्शन है और एसिटिक एसिड कार्बोक्सिलिक एसिड का। आइए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट एमसीक्यू में हमसे पूछा जा रहा है formula of formaldehyde is. Formaldehyde का फॉर्मूला क्या होता है? तो फॉर्मल्डिहाइड का फॉर्मूला होता है H C H O. Next MCQ में हमसे पूछा जा रहा है आईयूपीएसी सिस्टम के अंदर अल्डिहाइड्स को क्या कहा जाता है? तो अभी हमने इसी वीडियो के अंदर बात करी थी कि अल्डिहाइड्स का नाम होता है अल्कनल्स, उनके नाम के आखिर में ए एल आता है, तो ऑप्शन डी हमारा राइट आंसर होगा। Dry distillation of calcium acetate क्या चीज़ बना सकते हैं? तो कैल्शियम एसीटेट से हमें हमारे पास फॉर्म होता है एसीटोन, कैल्शियम एसीटेट से फॉर्म होता है एसीटोन और कैल्शियम फॉर्मेट से फॉर्म होता है फॉर्मल्डिहाइड। तो ये दोनों चीज़ें आपको अपने जहन में रखने की ज़रूरत है। आइए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट एमसीक्यू में हमसे पूछा जा रहा है which of the following compounds does not contain OH group. इनमें से कौन सा कंपाउंड ऐसा है जिसके अंदर OH ग्रुप मौजूद नहीं होता? अल्कोहल्स के अंदर OH ग्रुप मौजूद होता है, फिनॉल्स के अंदर भी OH ग्रुप मौजूद होता है, कार्बोक्सिलिक एसिड के अंदर भी OH ग्रुप मौजूद होता है, जैसे कि कार्बन का डबल बॉन्ड ऑक्सीजन से, फिर उसके बाद एक OH ग्रुप। तो यहाँ पर तीनों के अंदर OH ग्रुप मौजूद हैं, तो ये हमारा सही आंसर नहीं हो सकता है। जबकि अगर हम बात करें अल्डिहाइड्स की, तो अल्डिहाइड्स के अंदर CHO ग्रुप मौजूद होता है, OH ग्रुप मौजूद नहीं होता, तो ये हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। अगर CHO को खोल के लिखेंगे तो ये हो जाएगा कार्बन का डबल बॉन्ड ऑक्सीजन से और साथ में एक हाइड्रोजन, एक वैलेंसी इसकी खाली है जो कि एक अल्काइल ग्रुप से सेटिस्फाइड होगी।
नेक्स्ट एमसीक्यू में हमसे पूछा जा रहा है formalin is a solution of, formalin इनमें से किस चीज़ का सोल्यूशन है? तो फॉर्मलिन जो है 40% एक्वस सोल्यूशन होता है, एक्वस सोल्यूशन ऑफ फॉर्मल्डिहाइड, और फॉर्मल्डिहाइड का फॉर्मूला होता है एच सी एच ओ। तो हमारे पास 100% वाला ऑप्शन गलत हो गया, 60% वाला ऑप्शन गलत हो गया, और ये लिखा 40% ऑफ C H three C double H, तो ये ऑप्शन भी गलत है। ऑप्शन सी हमारा सही आंसर होगा, 40% solution of H C H O. I hope you get the answer. आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट एमसीक्यू में हमसे पूछा जा रहा है when acetaldehyde is heated with Fehling solution it gives. जब एसिटल्डिहाइड को फेलिंग सोल्यूशन के साथ में हीट किया जाता है तो वो कौन से, आ, पीपीटी देता है? Silver PPT, red PPT, unpleasant smell या वाइट पीपीटी। तो देखिए एसिटल्डिहाइड को जब फेलिंग सोल्यूशन के साथ में रिएक्ट करवाया जाता है तो हमारे पास रेड पीपीटी फॉर्म होते हैं, ये हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन बी। लेकिन अगर एसिटल्डिहाइड को टॉलिन्स रिएजेंट के साथ में रिएक्ट करवाया जाए, टॉलिन्स रिएजेंट के साथ में रिएक्ट करवाया जाए तो फिर सिल्वर पीपीटी फॉर्म होते हैं, यानी कि सिल्वर मिरर फॉर्म होता है, ये हमारा सही आंसर होगा अगर टॉलिन्स रिएजेंट की बात की जाए तो। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट एमसीक्यू में हमसे पूछा जा रहा है which of the following compound undergoes Cannizzaro reaction. इनमें से कौन सा कंपाउंड ऐसा है जो कि कैनिजारो रिएक्शन के अंडर जाएगा, यानी कैनिजारो रिएक्शन परफॉर्म करेगा। देखिए कैनिजारो रिएक्शन होने के लिए एक चीज़ ज़रूरी है और वो है अल्फा हाइड्रोजन। अगर किसी अल्डिहाइड के पास, किसी अल्डिहाइड के पास अल्फा हाइड्रोजन नहीं होगा तो वो कैनिजारो रिएक्शन नहीं दे सकता। अल्फा हाइड्रोजन वो हाइड्रोजन होता है जो कि अल्फा कार्बन से अटैच्ड हो, और अल्फा कार्बन वो कार्बन होता है जो कि डायरेक्टली फंक्शनल ग्रुप के साथ अटैच्ड हो। यानी कि आम अल्फाज में सी एच ओ ग्रुप एक फंक्शनल ग्रुप है, C H O group attached है सी एच थ्री के साथ, तो ये सी एच थ्री में ये जो कार्बन है ये कार्बन कहलाएगा अल्फा कार्बन और ये हाइड्रोजन कहलाएंगे अल्फा हाइड्रोजन। अब ये अल्फा हाइड्रोजन कंटेन कर रहा है C H three C H O, तो ये हमारा सही आंसर नहीं हो सकता। इसी तरह से ऑप्शन सी के अंदर C H O group attached है एक कार्बन के साथ, ये कार्बन हो जाएगा अल्फा कार्बन, और इस अल्फा कार्बन के साथ जो हाइड्रोजन अटैच्ड है ये अल्फा हाइड्रोजन कहलाएंगे। यहाँ पर भी अल्फा हाइड्रोजन मौजूद हैं तो कैनिजारो रिएक्शन यहाँ पर नहीं होगा। जहाँ कैनिजारो रिएक्शन का, जहाँ पर अल्फा हाइड्रोजन मौजूद नहीं होता वहाँ पर ही कैनिजारो रिएक्शन परफॉर्म हो सकता है। जैसे कि अगर मैं बात करूँ यहाँ पर एच सी एच ओ की, तो एच सी एच ओ के अंदर फॉर्मल्डिहाइड के अंदर जो सी एच ओ ग्रुप है वो अटैच्ड है डायरेक्टली एक हाइड्रोजन से। अब ये हाइड्रोजन अल्फा कार्बन के साथ अटैच नहीं, क्योंकि अल्फा कार्बन यहाँ पर प्रेजेंट ही नहीं है, यहाँ पर कोई अल्फा कार्बन प्रेजेंट नहीं है, तो इसीलिए कोई अल्फा हाइड्रोजन भी प्रेजेंट नहीं है। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए फॉर्मल्डिहाइड, कि सिर्फ यही कैनिजारो रिएक्शन परफॉर्म करेगा। आइए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट एमसीक्यू में हमसे क्या पूछा जा रहा है, an aldehyde on oxidation gives. एक अल्डिहाइड की जब ऑक्सीडेशन होती है तो क्या फॉर्म होता है, अल्डिहाइड की ऑक्सीडेशन पर हमें मिलता है एक एसिड।
अगर हम बात करते हैं थर्टी सिक्स पर, तो टॉलेंस रिएजेंट इनमें से क्या चीज़ होती है? टॉलेंस रिएजेंट होता है ammoniacal silver nitrate A G N O three का सोल्यूशन। नेक्स्ट एमसीक्यू में हमसे पूछा, पूछा जा रहा है compounds which contain carboxyl group C double O H are called. तो अब, अब तक हमें ये पता लग चुका है तो वो, कि वो कंपाउंड्स जिसके अंदर सी डबल एच ग्रुप शामिल होगा वो कंपाउंड्स कहलाएंगे कार्बोक्सिलिक एसिड्स। आगे बढ़ते हैं, which of the following acid is found in vinegar. जो सिरका है, सिरके में कौन सा एसिड प्रेजेंट होता है? तो सिरके में मौजूद होता है acetic acid, C H three C double O H. अगर बात करते हैं फॉर्मिक एसिड की, तो फॉर्मिक एसिड मौजूद होता है रेड आंट्स के अंदर, लाल चूंटियों के अंदर। ये इनका, अ, फॉर्मिक एसिड का ओरिजिन है रेड आंट्स। नाइट्रिक एसिड तो हम लोग इंडस्ट्री के अंदर प्रिपेयर करते हैं, सिंथेटिक तरीके से प्रिपेयर किया जाता है। जबकि सिट्रिक एसिड की बात की जाए तो ये मौजूद होता है सिट्रस फ्रूट्स के अंदर, खट्टे फ्रूट्स के अंदर, जैसे कि लेमन, ऑरेंज और ग्रेप्स वगैरह के अंदर। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट एमसीक्यू में हमसे पूछा जा रहा है एसिटिक एसिड, जब एसिटिक एसिड को रिएक्ट करवाया जाएगा फॉस्फोरस पेंटाक्लोराइड, फॉस्फोरस पेंटाक्लोराइड का फॉर्मूला हो जाएगा पी सी एल फाइव। तो हमारे पास क्या चीज़ फॉर्म होगी? Methyl chloride, acetyl chloride, propionyl chloride और नन ऑफ दीज। देखें ये एमसीक्यू इक्वेशन बनाने का नहीं है, हालांकि इसको इक्वेशन बना के भी सॉल्व किया जा सकता है, लेकिन वो एक, अ, रॉन्ग तरीका होगा MDCAT के अंदर। आप सिर्फ अपना दिमाग लगाएंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि एसिटिक एसिड है तो हमारा जो प्रोडक्ट फॉर्म होगा उसमें भी एसिड कोई ग्रुप मौजूद होना चाहिए, यानी कि दो कार्बन एटम्स वाला कोई ग्रुप मौजूद होना चाहिए। तो मिथाइल के अंदर एक कार्बन मौजूद होता है, ये हमारा सही आंसर हो ही नहीं सकता। प्रोपाइल के अंदर तीन कार्बन मौजूद होता है, तो ये भी हमारा सही आंसर नहीं हो सकता। अगर हम बात करेंगे एसिटाइल क्लोराइड की तो ये हमारा सही आंसर होगा, क्योंकि एसिटिक एसिड एसिटाइल क्लोराइड बनाएगा। None of these wrong option है। नेक्स्ट एमसीक्यू पे हमसे पूछा जा रहा है acetic acid reacts with ethyl alcohol in the presence of, uh, H two S O four to form. जब एसिटिक एसिड को रिएक्ट करवाया जाता है इथाइल अल्कोहल से in the presence of sulphuric acid, तो क्या चीज़ फॉर्म होती है? एसिटिक एसिड का फॉर्मूला है C H three C double O H और इथाइल अल्कोहल का फॉर्मूला है C two H five O H. जब ये आपस में रिएक्ट करेंगे तो होगा क्या कि एक हाइड्रोजन और एक ओ एच ग्रुप आपस में रिएक्ट कर लेंगे, क्योंकि सल्फ्यूरिक एसिड इसको अपने अंदर, आ, एब्जॉर्ब कर लेगा, क्योंकि सल्फ्यूरिक एसिड डिहाइड्रेटिंग एजेंट है। तो हमारे पास फॉर्म हो जाएगा वाटर। वाटर एक्चुअली फॉर्म नहीं होगा, सिर्फ इक्वेशन में नजर आ रहा है, क्योंकि ये वाटर सल्फ्यूरिक एसिड अपने अंदर एब्जॉर्ब करेगा। सी टू एच फाइव इस ऑक्सीजन के साथ में रिएक्ट कर लेगा तो ये बन जाएगा C H three C double O C two H five. और इसका नाम क्या होता है? इसका नाम होता है इथाइल, क्योंकि ये सी टू एच फाइव है, इसका नाम दिया जाएगा इथाइल, और ये पूरा कंपाउंड कहलाता है एसीटेट, तो इसका पूरा नाम हो जाएगा इथाइल एसीटेट। ऑप्शन बी हमारा राइट आंसर होगा।
आइए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट एमसीक्यू में हमसे पूछा जा रहा है which of the following does not have a carboxylic group. इनमें से कौन सी चीज़ ऐसी है जिसके अंदर कार्बोक्सिलिक ग्रुप मौजूद नहीं होगा? कार्बोक्सिलिक एसिड्स की पहचान ये है कि उनके सफिक्स, उनका सफिक्स होता है oic acid, O I C into acid, जैसे प्रोपानोइक एसिड, बेंजोइक एसिड वगैरह वगैरह। अब देखें जहां पर ओइक एसिड आ रहा है वो हमारा सही आंसर नहीं हो सकता क्योंकि उसके अंदर कार्बोक्सिलिक एसिड मौजूद होगा। हमें बताना है कि कहाँ पर मौजूद नहीं है। ये हमारा सही आंसर नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता और ये भी नहीं हो सकता। तो सही आंसर हो जाएगा एसीटोन, क्योंकि एसीटोन के अंदर कीटोनिक ग्रुप मौजूद होगा सी डबल ओ। आगे बढ़ते हैं। Formic acid owes its origin to, अभी हमने बात करी थी फॉर्मिक एसिड की और वो वापसी आ गया। फॉर्मिक एसिड का ओरिजिन क्या होता है? फॉर्मिक एसिड का ओरिजिन होता है रेड आंट्स। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट एमसीक्यू में, which one of the following is dicarboxylic acid, यानी कौन सा ऐसा है जिसके अंदर कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप दो मरतबा मौजूद है। डाई कार्बोक्सिलिक एसिड की बात की जाए, सी डबल एच ग्रुप यहाँ पर दो मरतबा मौजूद होगा, तो ये फॉर्मूला है पूरा ऑक्सैलिक एसिड का, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट एमसीक्यू में हमसे पूछा जा रहा है acid present in lemon is, लीमू के अंदर जो एसिड प्रेजेंट होता है इसकी भी हमने बात करी थी कि सिट्रिक एसिड मौजूद होता है सिट्रस फ्रूट्स के अंदर। नेक्स्ट एमसीक्यू के अंदर हमसे पूछा जा रहा है organic compounds which are used in making flavours and essence, इनमें से ऑर्गेनिक कंपाउंड जो कि फ्लेवर्स बनाने के लिए या खुशबू बनाने के लिए यूज़ किए जाते हैं, तो वो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स कौन से हैं? वो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होते हैं ईस्टर्स, जो, अ, क्योंकि ईस्टर्स के अंदर फ्रूटी स्मेल होती है, फलों की स्मेल होती है, उसको, अ, जूसेस वगैरह बनाने के लिए या परफ्यूम्स बनाने के लिए यूज़ किया जाता है। यहाँ पर ईस्टर सिर्फ एक ही है और वो है इथाइल एसीटेट, तो हमारा ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। एसिटिक एसिड कार्बोक्सिलिक एसिड है, बेंजीन एरोमेटिक कंपाउंड है और एसीटोन ये कीटोनिक फैमिली से बिलोंग करता है। अगर बात करें 46 एमसीक्यू की, पूछा जा रहा है the acid present in tomatoes, टमाटर में कौन से एसिड होते हैं? तो टमाटर में एसिड होते हैं tartaric acid. Which of the following is used in baking powder, इनमें से कौन सा बेकिंग पाउडर बनाने के लिए यूज किया जाता है? तो बेकिंग पाउडर बनाने के लिए यूज किया जाता है टार्टरिक एसिड। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट एमसीक्यू में हमसे पूछा जा रहा है the alkyl derivatives of carboxylic acids are called, carboxylic acids के अल्काइल डेरिवेटिव्स क्या कहलाते हैं? देखिए कार्बोक्सिलिक एसिड्स के जो अल्काइल डेरिवेटिव्स होंगे, होंगे उनके नाम के आखिर में एसिड जरूर आ रहा होगा, तो ये कहलाएंगे अल्काइल एसिड्स। ईथर्स, इनका फॉर्मूला होता है R C R O R और ईस्टर्स का फॉर्मूला होता है R C double O R. ये कार्बोक्सिलिक एसिड से बिलोंग नहीं करेंगे। आगे बढ़ते हैं।
मुझसे एक मिस्टेक हो गई है यहाँ पर 48 के अंदर एमसीक्यू समझने में मुझसे मिस्टेक हो गई है। एमसीक्यू के अंदर पूछा जा रहा है the alkyl derivative of carboxylic acids are called. Carboxylic acids का फॉर्मूला होता है सी डबल ओ एच और साथ में एक अल्काइल ग्रुप अटैच होता है। अब अल्काइल डेरिवेटिव है, अल्काइल डेरिवेटिव का मतलब ये है कि यहाँ पर एक और अल्काइल ग्रुप आकर अटैच हो जाएगा हाइड्रोजन को रिप्लेस करके, तो यहाँ पर ये आगे जाके फॉर्म हो जाएगा R C double O, carboxylic acid से फॉर्म हो रहा है क्योंकि हाइड्रोजन रिप्लेस होकर एक अल्काइल ग्रुप यहाँ पर आ रहा है, तो ये फिर कहलाएगा ईस्टर। तो अल्काइल एसिड यहाँ पर सही आंसर नहीं होगा, यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी ईस्टर। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट एमसीक्यू में, जो कि हमारा लास्ट एमसीक्यू है। इस लास्ट एमसीक्यू में हमसे पूछा जा रहा है which product is formed when ethyl alcohol is treated with acetic acid. जब इथाइल अल्कोहल को एसिटिक एसिड के साथ में रिएक्ट करवाया जाए, इथाइल अल्कोहल का फॉर्मूला होता है C two H five O H और एसिटिक एसिड का फॉर्मूला है C H three C double O H. जब इनको रिएक्ट करवाया जाता है तो क्या चीज़ फॉर्म होती है, ये एमसीक्यू डिफरेंट ऑप्शंस के साथ और सेम वर्डिंग के साथ पूछा गया था। इसके अंदर बता देते हैं कि जैसे हाइड्रोजन और OH आपस में रिएक्ट करके बना लेंगे वाटर, जबकि C two H five oxygen से रिएक्ट करके बना लेगा C H three C double O C two H five, ये कहलाता है इथाइल एसीटेट और इथाइल एसीटेट एक ईस्टर है। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा कि एक ईस्टर फॉर्म होगा ऑप्शन ए। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो उसको ज़रूर लाइक कर दीजिए और अगर आपको MDCAT या ECAT की तैयारी को और बेहतर बनाना है तो डिस्क्रिप्शन में जाइए और वहाँ पर लिंक पर क्लिक करके maqsad app का crash course ECAT या MDCAT का बाय कर लीजिए। आपको 6000 से 8000 तक एमसीक्यू सोल्यूशन वीडियोस के साथ में मिल जाएंगे, जो कि आपकी तैयारी में मददगार साबित होंगे। केमिस्ट्री की सारी वीडियोस देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में ही playlist की लिंक मौजूद है, जहाँ पे आपको सारी वीडियोस लाइन से मिल जाएंगी। हम आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।